Hello and welcome back to Intra Cognition. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फर्डिनेंड टॉनीस के द्वारा दो बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स दिए गए थे Community को समझाने के लिए। पहला टर्म Gemeinschaft, ये क्या होता है, और दूसरा Gessellschaft। तो दो तरह की Community उन्होंने बताई, Gemeinschaft एंड Gessellschaft। तो इन दोनों Community को बहुत आसान सी भाषा में समझेंगे। वैसे ये बहुत आसान है, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। और मैं ये बता दूं कि हम अब ये Community ऑर्गेनाइजेशन का चैप्टर शुरू कर रहे हैं, तो आने वाले वीडियोस Community ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए होंगे, उसके थ्योरीज के बारे में, टाइप्स ऑफ कम्युनिटीज़ के बारे में, tribal community, rural community, urban community, different types of communities हम देखेंगे आने वाले वीडियोस में और उनकी थ्योरीज को समझेंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है UGC NET social work वालों के लिए, है ना। तो आप अगर नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा रेगुलर अपडेट्स के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फर्डिनेंड टॉनीस जर्मन सोशोलॉजिस्ट थे, तो उन्होंने फर्स्ट टर्म जो दिया था वो Gemeinschaft दिया था। Gemeinschaft Community ऐसे समझ सकते हैं कि जो रूरल कम्युनिटीज़ होती है मोस्टली, जहाँ पे जो रिलेशन है वो बहुत क्लोज रिलेशन होता है, है ना, सब लोग एक दूसरे को जानते हैं, है ना, एक सेंस ऑफ टुगेदरनेस होता है। तो पहला पॉइंट तो यही है कि everyone knows each other and there there is a sense of togetherness. दूसरा, natural personal and informal social relations होते हैं लोगों के बीच में, है ना, कि इनफॉर्मल रिलेशन होता है, जैसे फैमिली मेम्बर्स के बीच में, स्मॉल ग्रुप्स के बीच में, किनशिप ग्रुप हो गया। तो ट्रेडिशनल कम्युनिटीज़ में इनफॉर्मल सोशल रिलेशंस होता था, where people are accepted for who they are, यानी कि जो वो हैं उस पर उनको एक्सेप्ट किया जाता था, ना कि जो उन्होंने अचीव किया है उसके बेस पे, है ना। तो स्ट्रेस किस पे है यहाँ पे, एस्क्राइब्ड स्टेटस। एस्क्राइब्ड मतलब जो आपको जन्म के साथ स्टेटस मिला है, उस स्टेटस के साथ साथ में आपको एक्सेप्ट किया जाता था। तो ये एक रूरल Community के बारे में बात की है Gemeinschaft में। और चौथा जो हमारा पॉइंट है, लिमिटेड सोशल चेंज। आप देखते हैं रूरल कम्युनिटीज़ में जो सोशल चेंज है वो बहुत लिमिटेड होता है, बहुत ग्रेजुअल होता है और बहुत स्लो होता है, है ना। और no tolerance for social deviance. अब सोशल डिवियंस का मतलब यहाँ पे है कि कुछ नॉर्म्स और कल्चर जो है Community के वो बने हुए हैं, उससे जो डिवियंस है, उससे जो हट के जो होता है ना काम, अगर कोई कर रहा है उस Community का मेंबर, तो उसका कोई टॉलरेंस नहीं है वहाँ पे, उसको पनिश किया जाएगा। तो ये सारे जो पॉइंट्स है ये Gemeinschaft में। किनशिप, हम आगे जाके दोनों के डिफरेंस भी देखेंगे, तो ये मोटे मोटे तौर पे ये Gemeinschaft Community को इस तरह से समझाया। दूसरा Gesellschaft Community। अब यहाँ अचीव्ड स्टेटस और डिराइव्ड स्टेटस इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपकी डिग्री क्या है, आपने क्या काम किया है जीवन में, कहाँ तक आप गेन किए हैं, क्या आप कितना आप कमाते हैं, क्या आपका स्टेटस है जॉब में, है ना। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है Gessellschaft में। मोस्टली ये अर्बन कम्युनिटीज़ होती है। मोर टॉलरेंस ऑफ डिवियंस, आप डिवियंस करेंगे, कल्चर से या नॉर्म से, तो आपको एक्सेप्ट किया जाएगा, टॉलरेंस है वहाँ पे। सोशल चेंज बहुत एविडेंट है, रैपिड सोशल चेंज दिखता है। Rational self interest where interest of individual supersede the interest of group, है ना। सेल्फ इंटरेस्ट जो है, इंडिविजुअल का इंटरेस्ट ज़्यादा मायने रखता है ग्रुप के इंटरेस्ट से, ठीक है। Utilitarian goals as well as contractual agreements dominate interaction between individuals. तो यूटी मतलब यूटिलिटी पे बात हो रही है, इंसान कितना काम का है, है ना, उसके हिसाब से रिलेशंस बनते हैं कि ये हमारे क्या काम का है। और कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट्स होते हैं कि इतने टाइम के लिए हम लोग साथ में हैं, इस बिजनेस के लिए हम साथ में हैं, और ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के बाद वो जो रिलेशन है वो टूट जाते हैं। तो कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट्स होते हैं, यूटिलिटेरियंस गोल्स होते हैं, और डिवीजन ऑफ लेबर होता है। अगर एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन बना है तो सब लोग अपने अपने रोल्स बांट लेंगे, तो एक डिवीजन ऑफ रोल्स भी होगा, डिवीजन ऑफ लेबर भी होगा। अब सोशल कंट्रोल जो है वहाँ पे नॉर्म्स, कल्चर और अलग-अलग चीज़ों से होता था, उनके इनफॉर्मल मेथड्स थे सोशल कंट्रोल के लिए। लेकिन यहाँ क्या होगा, Gessellschaft में social control is more formalised है ना, बहुत फॉर्मल सोशल कंट्रोल के तरीके होंगे based on laws and rules, court and procedure होगा। जैसे आपने अगर एग्रीमेंट फॉलो नहीं किया तो कुछ अलग उसके लिए रूल्स होंगे, फॉर्मल रूल्स होंगे, रेगुलेशंस होंगे, with formal sanctions enforced when laws are violated. अगर आप एग्रीमेंट के लॉज को वायलेट कर रहे हैं तो आपके ऊपर सैंक्शन लग सकता है, आपको पनिशमेंट भी मिल सकती है। तो ये बेसिकली मोटे मोटे तौर पे Gessellschaft community होती है। अब आगे डिफरेंस देख लेते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है। तो Gemeinschaft community में क्या है कि एक होमोजेनस Community है, है ना, होमोजेनस कल्चर है। यहाँ पे Gessellschaft में हेट्रोजीनस होगा। यहाँ पे इंटीमेट रिलेशन है, इनफॉर्मल कोऑपरेशन है एक दूसरे के बीच में, सेंस ऑफ मोरल ऑब्लिगेशन है। लेकिन यहाँ क्या है, गोल ओरिएंटेड, मोर फॉर्मल है, based on individual self interest, competition है एक दूसरे के बीच में। ये सारी चीज़ें Gessellschaft में आ गई। अब these relationships are typical of hunter gatherer, horticulture and other relatively small pre industrial societies. जो रूरल कम्युनिटीज़ है बेसिकली उन्हीं को Gemeinschaft बोला गया। और इधर Gessellschaft, क्योंकि ये सारे फीचर्स हमको Gemeinschaft के जो फीचर्स है ये हमको रूरल कम्युनिटीज़ में ही मिलते हैं, अर्बन में नहीं मिलेंगे। इसी तरह से Gessellschaft के जो फीचर्स है वो हमको अर्बन कम्युनिटीज़ में मिलेंगे, तो इसीलिए यहाँ पे इसको अर्बन Community भी बोल सकते हैं। तो कॉम्प्लेक्स डिवीजन ऑफ लेबर होता है Gessellschaft में। These relationships are typical of industrial societies, ठीक है। तो आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एंड आने वाले वीडियोस हमारे Community ऑर्गेनाइजेशन पे ही होंगे, कंटिन्यूस हम वीडियोस डालेंगे और, अ, UGC NET की जो सारे टॉपिक्स हैं उनको कवर करेंगे। If you have not sub-, subscribed the channel, then please subscribe, and thank you so much for watching. All the best for your exam.